श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। देखिए, आज 11 अक्टूबर कार्तिक मास के पवित्र महीने का पहला मंगलवार। आपको मात्र दो लौंग लेनी है और शहद लेना है और उसी से बहुत ही अचूक उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए, ये उपाय उन लोगों को सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है जिन लोगों ने कर्ज ले रखा है, बहुत ज़्यादा कर्ज ले रखा है, दिन पे दिन कोई ना कोई चीज़ें कर्ज पर लेकर के आ जाते हैं, तो उन लोगों को कर्ज अगर वो चुका नहीं पा रहे हैं तो उन लोगों को ये उपाय करना चाहिए। बहुत ही आसान सा उपाय है। संकट मोचन, आपके जीवन से सारे संकट दूर करने वाले हैं। देखिए, ये जो उपाय है आपको करना है रात्रि में। आपको एक दीपक जलाना है, लंबी बाती का एक दीपक प्रज्वलित करना है जिसके अंदर आपको घी या तेल जो आपकी इच्छा हो वो आप भर सकते हैं। और ये दीपक आप जैसे घर से बाहर निकल रहे हैं तो आपका जो सीधा तरफ है वहाँ पर आपको ये दीपक लगाना है। आ गई आपको बात समझ में। कार्तिक मास के मंगलवार के दिन आपको ये दीपक लगाना है। अब आप क्या करेंगे, साथ में लेना है आपको मात्र दो लौंग और शहद, एक चम्मच शहद ले लें। देखिए, ये दो लौंग और शहद लेकर के आपको तुलसी जी के वहां पर जाना है और तुलसी जी से प्रार्थना है, करनी है कि जीवन के सारे संकट जो कर्ज हैं वो सब दूर हों। और वहीं पर आपको संकट मोचन हनुमान जी से प्रार्थना करनी है कि जीवन के सारे संकट दूर हों। देखिए, अब ये दो लौंग और शहद, लौंग टूटे हुए नहीं होने चाहिए, खंडित नहीं होने चाहिए, फूल वाले लौंग होने चाहिए, ठीक है। अब ये ले जाना है आपको शिव मंदिर में। अब आप क्या करेंगे, शहद के अंदर आपको लौंग को डुबोकना है, यानी कि लौंग के ऊपर आपको पूरा शहद लगा देना है। अब ये दोनों लौंग आपको चढ़ाना है भगवान शिव के ऊपर। जैसे आप भगवान शिव के ऊपर अर्पित करेंगे तब आपको ऋण मुक्तेश्वर महादेव का स्मरण करना है, जो आपके जीवन के सारे कर्ज को दूर करेंगे। और वहीं पर ऋण मुक्तेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए आपको ये दो लौंग शहद वाली अर्पित कर देनी है। और वहीं पर ओम ऋण मुक्तेश्वर महादेवाय नमः या तो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का आपको जाप करना है। बस एक बात ध्यान रखना, ऋण मुक्तेश्वर महादेव का नाम लेकर के ही आपको लौंग अर्पित करना है ताकि आपके जीवन के सारे कर्ज दूर हों। वहीं पर आपको प्रार्थना करनी है। देखिए, ये सुंदर सा उपाय आप कार्तिक के पवित्र महीने में मंगलवार के दिन कर सकते हैं, किसी भी मंगलवार के दिन कर सकते हैं, आज भी कर सकते हैं। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।